Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo, the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate responsibly.
Hello and welcome to Sports Tak. बात करेंगे SHIKHAR DHAWAN के, जिनको हम कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट सुपरस्टार Rohit Virat से किसी भी मामले में ODI फॉर्मेट में कम नहीं थे, बल्कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्यों INDIAN CRICKET को और ज्यादा SHIKHAR DHAWAN की जरूरत है। Rohit Virat नो डाउट उन्होंने रूल किया, उनकी उतनी बात भी हुई, लेकिन SHIKHAR DHAWAN थोड़े अंडररेटेड ही रहे। लेकिन उनकी परफॉर्मेंसेज अगर आपको हम बताएंगे तो इंपैक्ट वाइज आपको नजर आएगा कि कुछ कुछ एस्पेक्ट्स में Rohit और Virat से भी बढ़कर रही। साथ ही साथ जो ग्रेटनेस है SHIKHAR DHAWAN की, वो ऑन द फील्ड की बात नहीं, वो ऑफ द फील्ड का एक मामला है, उस पर भी आपको बताएंगे किस तरीके से SHIKHAR DHAWAN ने जो है सबका दिल जीता और कैसे अभी भी काफी सारे रिकॉर्ड्स उनके नाम हैं, काफी सारे कीर्तिमान उन्होंने बनाए। जिस तरीके से शुरुआत हुई थी वनडे क्रिकेट में, शून्य से शुरुआत हुई, लेकिन उसके बाद ऐसी परफॉर्मेंसेस दी कि Mr ICC वो बन गए। और काफी लोग अभी भी ये चाहते हैं कि SHIKHAR DHAWAN उनको एक्शन में दिखे, तो इसके लिए प्रोबो पर आप अपनी ओपिनियन दे सकते हैं, क्योंकि SHIKHAR DHAWAN ने international और domestic, अ, जो भारतीय है वहां क्रिकेट है वहां से retirement दी है, लेकिन आपको पता है कि फ्रेंचाइजी क्रिकेट में रास्ते खुलते हैं, जैसे कि दिनेश कार्तिक के लिए खुले थे और दिनेश कार्तिक आपको ऐसे टी ट्वेंटी में खेलते हुए भी दिखेंगे। तो वहां पर सवाल यह है कि क्या SHIKHAR DHAWAN ओवरसीज लीग्स में आपको खेलते हुए दिखेंगे, तो आप अपनी ओपिनियन दीजिए और वहां पर आप एक्साइटिंग प्राइजेस भी जीत सकते हैं। लेकिन वापस आते हैं SHIKHAR DHAWAN पर, एक नजर उनके करियर पर डालते हैं किस तरीके से रहा और फिर ब्रेकडाउन करके आपको बताते हैं कि उनकी ग्रेटनेस क्या है और किस तरीके से वो अंडररेटेड रह गए और कैसे INDIAN CRICKET को जो है SHIKHAR DHAWAN जैसे खिलाड़ियों की बहुत जरूरत है। ये देख सकते हैं आप, टेस्ट क्रिकेट में 40 का एवरेज है, आप कहेंगे कि उतना बेहतर नहीं है, लेकिन क्या शुरुआत हुई थी, उनका डेब्यू याद आता है मोहाली में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, जबरदस्त पारी। एक स्ट्रगल जरूर रहा उनके लिए ओवरसीज टेस्ट, न्यूजीलैंड में एक शतक जरूर लगाया था, लेकिन साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया दौरे उस तरीके से नहीं रहे और टेस्ट क्रिकेट जो है कट शॉर्ट हो गया। ODI में बहुत ही तगड़ा, लेकिन अब यही है कि ODI में 17 शतक, आप शतकों के लिहाज से भी देखोगे तो इंडिया के टॉप 5 क्रिकेटर्स में आएंगे और बाकी भी वर्ल्ड वाइड अगर आप ओपनर्स देखोगे तो बहुत अच्छी पोजीशन वहां पर होल्ड करते हैं। Rohit और Shikhar की बड़ी जबरदस्त, अ, ओपनिंग पार्टनरशिप रही इन टर्म्स ऑफ अगर आप देखेंगे, अ, फोर्थ बेस्ट ओपनिंग पेयर, पेयर आप कह सकते हैं इनको ODI हिस्ट्री का। और साथ ही साथ सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली के बाद भारत के लिहाज से तो सबसे कामयाब, अ, ओपनिंग पेयर रन्स के लिहाज से। और टी ट्वेंटी क्रिकेट वहां पर भी आंकड़े जो है उतने ज्यादा बेहतर नहीं है, लेकिन अब क्या SHIKHAR DHAWAN के साथ चीजें थोड़ी उतनी सही भी नहीं रही, जहां पर बाकी खिलाड़ियों को एक लंबा रन मिला, अब हमने देखा अलग-अलग स्टेज पर, वहां पर SHIKHAR DHAWAN के साथ शायद उस तरीके से एक रन नहीं दिया गया। चाहे टी ट्वेंटी क्रिकेट की अगर मैं बात करूं सबसे पहले तो आपको याद आएगा कि 2020 में आईपीएल में भी बड़ा जबरदस्त कर रहे थे, उसके बाद हमने देखा था कि उम्मीद यही थी कि SHIKHAR DHAWAN इस फॉर्म को कैरी करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और शायद टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी बेहतर करें और मौका बने वहां पर। और आपको याद होगा कि एक सीरीज थी इंडिया और इंग्लैंड की जहां पर शुरुआती दो मैच SHIKHAR DHAWAN के अच्छे नहीं जाते और उसके बाद वो ड्रॉप हो जाते हैं और फिर उनको टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उस तरीके से कभी मौका नहीं दिया गया। इवन टेस्ट में भी नो डाउट ओवरसीज साइकिल उनके लिए बेहतर नहीं गई थी, लेकिन वहां पर भी वो बाहर हुए। इसमें जरूर लोग आर्ग्यू कर सकते हैं कि SHIKHAR DHAWAN ने भी उसके बाद उस तरीके से डोमेस्टिक में अपना केस नहीं रखा, लेकिन आप कह सकते हो कि शायद थोड़े मौके उनको वहां पर मिल सकते थे। अब अगर ओडीआईज की बात करें और क्यों SHIKHAR DHAWAN बाकियों से बेहतर होते हैं, क्यों SHIKHAR DHAWAN जैसे खिलाड़ियों की भारतीय क्रिकेट को जरूरत है, वो आपको दिखाते हैं और उनके आंकड़े ये हैं। Mr ICC SHIKHAR DHAWAN को कहा जाता है और आप आंकड़े देखिए ओडीआई वर्ल्ड कप में जो उन्होंने खेला और चैंपियंस ट्रॉफी में जो खेला है। ओडीआई वर्ल्ड कप जरूर 2015 में भारत का सफर सेमीफाइनल में खत्म हुआ, 2019 में जो हुआ था अब अगेन सेमीफाइनल में खत्म हो जाता है सफर, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी 2013 में SHIKHAR DHAWAN जिस तरीके से आए और वहीं से जो मैंने आपको बताया भी था, ये आंकड़े आपके सामने, आप एवरेज देख लीजिए, स्ट्राइक रेट देख लीजिए, शतक का यहां पर एक आंकड़ा देख लीजिए, तो कमाल की परफॉर्मेंसेस रहे। और जैसे मैंने कहा कि चैंपियंस ट्रॉफी में ही वो फिर वापसी हुई थी। शुरुआत जो इनके पांच वनडे मैचेस रहे थे, पहले रहे थे जीरो से शुरुआत हुई, फिर वेस्ट इंडीज में कुछ मुकाबले खेले, लेकिन कार्डिफ में जो इन्होंने अपना अराइवल एक तरीके से अनाउंस किया था, नो डाउट टेस्ट क्रिकेट में जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पारी खेली थी, आईपीएल में थोड़ा अच्छा चल रहा था वक्त, और वहां पर उस चैंपियंस ट्रॉफी में मानो SHIKHar DHAWAN Rohit Sharma वो पेयरिंग वहीं पर बनी और फिर क्या कमाल की पेयरिंग रही, न सिर्फ INDIAN CRICKET के लिए लेकिन वर्ल्ड क्रिकेट के लिए, सारे फैंस ने वो एंजॉय करी। और 2000 जो हम 15 वर्ल्ड कप की बात करें वहां पर भी कमाल की परफॉर्मेंसेस, और 2019 वर्ल्ड कप में जो सबसे यादगार उनके करियर का एक शतक रहेगा वो रहेगा ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, जहां पर फ्रैक्चर्ड थंब के साथ SHIKHAR DHAWAN ने दर्द में बल्लेबाजी करी और शतक मारा ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को, और क्या कमाल की बैटिंग करी थी। चोट उनको जरूर लगी लेकिन उसके बावजूद SHIKHAR DHAWAN ने हौसला हिम्मत नहीं छोड़ी और बहुत ही कमाल की बैटिंग करी थी। हालांकि अब ये भी थोड़ा सा कह सकते हैं कि इस वजह से भी उनका ओडीआई में उतने ज़्यादा मौके नहीं मिले क्योंकि वही शतक उनका आखिरी शतक रहा वनडे में। उसके बाद कुछ नाइन्टीज़ उन्होंने ज़रूर करे, मुझे एक 98 याद आता है, शायद इंग्लैंड या वेस्ट इंडीज़ में से किसी के अगेंस्ट था, तीन शायद उनके स्कोर नाइन्टीज़ में आए, लेकिन बाद में उतने बड़े स्कोर्स नहीं थे, तो इसलिए SHIKHAR DHAWAN उस तरीके से बार बार उनको मौके नहीं मिले। और फिर हमने देखा इवेंचुअली Shubman Gill ने जो है उनकी जगह वनडे क्रिकेट में ले ली थी। अब कैसे इंपैक्ट वाइज जो हम Mr ICC की बात करें वहां पर SHIKHAR DHAWAN के आंकड़े जो हैं सबसे जबरदस्त, सबसे खतरनाक। अब आप ये देखिए ओडीआई वर्ल्ड कप्स और चैंपियंस ट्रॉफीज में, इनमें अगर आप उठाकर देखेंगे मिनिमम जिस भी खिलाड़ी ने हजार रन बनाए हैं तो SHIKHAR DHAWAN का औसत जो है Virat Kohli, जिनको हम कहते हैं कि वनडे क्रिकेट के किंग, उनके आसपास कोई खिलाड़ी नहीं ओवरऑल हिस्ट्री में। और इस लिस्ट में आप नाम देखिए, सईद अनवर के लिए पाकिस्तान से हमेशा बात होती है कि शायद पाकिस्तान का best batter, Viv Richards, the great Viv Richards, Kane Williamson, Fab four, Fab four के खिलाड़ी, और फिर सौरव गांगुली भी, जो हमें पता है कि भारत के लिए क्या कप्तानी करी, क्या बल्लेबाजी करी। लेकिन DHAWAN का यहां पर देखिए सबसे शानदार एवरेज भी और स्ट्राइक रेट भी उतना ही ज्यादा उम्दा। तो ऐसा नहीं था कि रन्स आ रहे हैं लेकिन स्ट्राइक रेट कम। तो इस लिहाज में इंपैक्ट जब आप देखेंगे बड़े टूर्नामेंट्स में, बड़ी गेम्स में, और इसीलिए जब 2019 वर्ल्ड कप की मैंने आपको जिक्र किया, जब उनका अंगूठा टूट गया था, तब टीम मैनेजमेंट ने कोशिश करी थी, वो रिप्लेसमेंट बड़ी जल्दी नहीं बुलाई गई थी। SHIKHAR DHAWAN को यह मानकर रखा गया कि शायद वो हील कर जाएगी इंजरी और फिर अगर हम नॉकआउट्स में इस्तेमाल कर पाए तो हम इस्तेमाल करेंगे वापस, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहां पर उनकी इंजरी हील नहीं हो पाई थी और उनको बाहर ही होना पड़ा टूर्नामेंट से। तो ये भी जो है थोड़ा सा खला था टीम इंडिया को, क्योंकि SHIKHAR DHAWAN बेफिक्री से खेलते थे और उनके चेहरे पर एक मुस्कान रहती थी हमेशा, चाहे शिखर जीरो पर आउट हो रहे हो, नाइंटीज़ में आउट हो रहे हो या फिर शतक लगाकर आउट हो रहे हो, उनके लिए हमेशा एक कॉज था, वो था टीम फर्स्ट। इसलिए मैंने कहा कि INDIAN CRICKET को SHIKHAR DHAWAN जैसे खिलाड़ियों की जरूरत है जो उन्होंने टीम फर्स्ट, और जो मैं कह रहा था कि उनकी ग्रेटनेस की बात यहीं पर वो आएगी कि क्यों SHIKHAR DHAWAN जैसे खिलाड़ियों की INDIAN CRICKET को जरूरत है। ये आप देखिए जो उन्होंने Shubman Gill के लिए बात कही थी जब एक सिलेक्शन को लेकर पूरी डिबेट चल रही थी, और तब उन्होंने साफ कर दिया कि कैसे अगर वो खुद भी सेलेक्टर होते तो वो Shubman Gill को चुनते। उनका एक मानना था और साफ कहना था कि शुभमन बहुत जबरदस्त खेल रहे हैं, वो परफॉर्म भी कर रहे हैं टेस्ट और टी ट्वेंटीज़ में, और ज़्यादा उनको मुकाबले मिल रहे हैं, वो उतने मुकाबले नहीं खेल रहे थे। और उन्होंने साफ कर दिया था कि अगर वो भी सेलेक्टर होते तो वो भी यही कहते कि भाई SHIKHAR DHAWAN नहीं, वहां पर Shubman Gill को होना चाहिए। तो ये INDIAN CRICKET को भी समझना होगा, खिलाड़ियों को भी समझना होगा। हमने देखा कि काफ़ी बारी खिलाड़ी भी जो हैं थोड़ा सा उनको शिकायत रहती है कि मौके नहीं मिले, लेकिन शिखर की तरफ से ऐसा कभी नहीं हुआ। उन्हें बात बताया भी बाद में कि कैसे स्पिरिचुअलिटी ने उनको हेल्प करा कि इस तरीके के जोन में हो जाएं जहां पर हर किसी को कॉम्पिटिशन या जेलेसी की नज़र से ना देखें। लेकिन SHIKHAR DHAWAN की एक खास बात यही थी कि वो टीम को आगे रखते थे, टीम को आगे रखते थे, उसके बाद वो खुद को रखते थे, और थ्रू आउट उन्होंने अपनी क्रिकेट वैसे ही खेली। आईपीएल की अगर बात करें, आईपीएल में भी कमाल के आंकड़े हैं। अगर आप देखेंगे टॉप रन गेटर्स में भी वो आपको नजर आएंगे, सबसे ज्यादा चौके उन्होंने लगा रखे हैं, पहले खिलाड़ी जिन्होंने बैक टू बैक शतक लगाए थे। और ये आंकड़े आप देख लीजिए, स्ट्राइक रेट जरूर आप कह सकते हैं एक मसला कि जैसे जैसे क्रिकेट आगे बढ़ रही थी, जो अब हम क्रिकेट देख रहे थे करंट, और वो थोड़ा सा नजर आ रहा था। और शायद ये एक वजह भी रही हो कि SHIKHAR DHAWAN ने international के साथ साथ डोमेस्टिक से भी, क्योंकि SHIKHAR DHAWAN का साफ है वो कहीं पर भी जगह नहीं रोकना चाहते, चाहे वो आईपीएल रही हो चाहे वो INDIAN CRICKET। वहां पर उन्होंने Shubman Gill के लिए रास्ता खोला, तो आईपीएल में भी वो यही चाहते हैं कोई और यंग खिलाड़ी जो डिजर्विंग होगा वो आकर वहां पर खेले। और ठीक है, डोमेस्टिक को लेकर अलग अलग चर्चा होती है कि उन्होंने खेला क्यों नहीं खेला, खेलना चाहिए था, बट हो सकता है शिखर का माइंडसेट वहां पर भी रहा हो कि कोई एक और खिलाड़ी जो अपनी जगह बनाना चाहता हो इंडियन टीम में, अगर उसको वहां मौका मिलता है तो वहां पर बेहतर करेगा तो वो आगे निकल कर आ सकता है। तो जैसे हमने कहा कि Rohit Sharma, Virat Kohli और SHIKHAR DHAWAN, ये क्या कमाल की तिकड़ी रही भारतीय क्रिकेट के लिए। और इन तीनों ने मतलब ऐसी कोई सीरीज नहीं होती थी एक वक्त पर जहां पर इनके शतक ना आए। और शिखर ने भी कहा कि हमने पांच साल के अंदर सौ शतक लगाए, तो अलग ही चीज थी उस टाइम पर जो हमारी तिकड़ी बनी हुई थी। और तीनों बड़े खास खिलाड़ी थे, लेकिन शायद उनमें SHIKHAR DHAWAN को सबसे कम सेलिब्रेट किया। तो आज वक्त आ गया है कि SHIKHAR DHAWAN को सेलिब्रेट करें। ऐसे आप बॉलिंग फ्रंट पर भुवनेश्वर कुमार को कह सकते हैं कि भुवनेश्वर कुमार को भी हम उस तरीके से जो शायद वो डिजर्व करते हैं क्रेडिट या जितनी बात होना उतनी नहीं करते, लेकिन ये मौका है, SHIKHAR DHAWAN अब retirement ले चुके हैं, तो thank you Gabbar, जैसे आप ये पोस्टर भी देख रहे हैं, तो जिस तरीके से उन्होंने सर्व किया, INDIAN CRICKET को एंटरटेन किया, उनकी थाई फाइव सेलिब्रेशंस, उनका वो मूछों को ताव देना, उनका वो सेलिब्रेशन पर बाहें इस तरीके से कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि ये कम ही खिलाड़ी ऐसे होते हैं जिनकी सेलिब्रेशंस इस तरीके से फेमस होते हैं। बॉलर्स की हम सेलिब्रेशंस याद रखते हैं, बल्लेबाजों की भी सेलिब्रेशंस याद रखी जाती है, लेकिन अगर आप उसमें एक ऐसी छाप छोड़ जाओ कि जहां पर यंगस्टर्स वो सेलिब्रेशंस को फॉलो करें, मॉडल करें और उन, उनको देखें, तो ये जरूर है कि फील्ड पर थाई फाइव को मिस करेंगे और गब्बर के अंदाज को मिस करेंगे। लेकिन SHIKHAR DHAWAN the human being अपने आप में काफ़ी कुछ उनकी पर्सनल लाइफ में भी गया, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को कैरी किया, कंडक्ट किया, एक मिसाल है खिलाड़ी के तौर पर भी और इंसान के तौर पर भी। तो चाहे आप खिलाड़ी हैं, इंसान हैं, हम आप सबको, सबके सब लोग SHIKHAR DHAWAN से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब नहीं किया Sports Tak को तो सब्सक्राइब जरूर करें।